नमस्कार दोस्तों, VNKD study portal के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सब इस वीडियो में टोक्यो ओलंपिक से संबंधित एग्जाम में जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं उन सभी प्रश्नों को पढ़ेंगे। और देखिए इसमें कुल 50 प्रश्न हैं। यदि आप इन सभी प्रश्नों को देख लेंगे तो आप लोग एग्जाम में टोक्यो ओलंपिक से जितने भी प्रश्न बन सकता है आप सब एक भी प्रश्न गलत नहीं करेंगे। साथ ही दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ आप लोगों को Telegram Channel पर मिल जाएगा, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप सब डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए हम सब शुरू करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है हम सब इसे देखते हैं। देखिए प्रश्न दिया है, हाल ही में हुए tokyo olympic 2021 कब आयोजित होने वाले थे? देखिए यह जो tokyo olympic 2021 में आयोजित किया गया है यह 2020 का टोक्यो ओलंपिक है जिसका आयोजन 2021 में किया गया। तो देखिए पहले का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो tokyo olympic 2021 जो आयोजित होने वाले थे, देखिए यह 2020 में होने वाला था जिसका आयोजन 2021 में किया गया। दूसरा प्रश्न देखते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न दिया है, tokyo olympic 2021 में भारत ने कुल कितने गोल्ड जीते? देखिए भारत जो है एक गोल्ड मेडल जीता, तो दूसरे का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है, भारत के लिए tokyo olympic 2021 में गोल्ड किसने जीता था? तो देखिए तीसरे का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो नीरज चोपड़ा ने tokyo olympic 2021 में गोल्ड जीता था। अब चलिए हम सब नीरज चोपड़ा से संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं उन सभी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? तो देखिए नीरज चोपड़ा का जो संबंध है वह जेवेलियन थ्रो यानी भाला फेंक से संबंधित है यह। तो चौथे का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है, नीरज चोपड़ा किस राज्य के निवासी हैं? तो देखिए यह हरियाणा के निवासी हैं। तो पाँच का ऑप्शन नंबर ए सही होगा।
अगला प्रश्न देखते हैं हम सब। देखिए दिया है कि नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2021 में कितने मीटर भाला फेंककर भारत को गोल्ड जिताया? तो देखिए इन्होंने सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर भाला फेंककर भारत को गोल्ड मेडल दिलाया। तो छः का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। दोस्तों यदि आप अभी चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। सातवां प्रश्न हम सब देखते हैं। प्रश्न दिया है नीरज चोपड़ा भारतीय सेना में किस पद पर आसीन हैं? तो देखिए यह नीरज चोपड़ा जो है यह भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर आसीन है। तो सात का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम सब। देखिए अगला प्रश्न है पहली बार व्यक्तिगत स्पर्धा में ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में गोल्ड किसने जीता? तो देखिए आठ का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो पहली बार व्यक्तिगत स्पर्धा में ओलंपिक में गोल्ड मेडल जो जीते वह अभिनव बिंद्रा जीते थे। तो देखिए आठ का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है दूसरी बार ओलंपिक में व्यक्तिगत स्पर्धा में गोल्ड किसने जीता? तो देखिए दूसरी बार नीरज चोपड़ा ने जीता। तो नौ का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम सब। देखिए अगला प्रश्न है टोक्यो ओलंपिक 2021 में पहलवानी में भारत को रजत पदक किसने दिलाया है? तो देखिए ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो tokyo olympic 2021 में पहलवानी में भारत को रजत पदक रवि दहिया ने दिलाया है। तो दस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है tokyo olympic 2021 में भारत को पीवी सिंधु ने कौन सा मेडल जिताया? तो देखिए पीवी सिंधु ने जो है भारत को ब्रॉन्ज मेडल जिताया। तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न दिया है tokyo olympic 2021 किस देश में आयोजित हुआ था? तो देखिए यह जापान में आयोजित हुआ था। तो बारह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है tokyo olympic 2021 ओलंपिक का कौन सा संस्करण है? तो देखिए यह ओलंपिक का बत्तीसवां संस्करण है। तो तेरह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा।
अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है, 2021 के टोक्यो ओलंपिक खेलों के आयोजन से पहले कब ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ था? तो देखिए इससे पहले 2016 में रियो डी जेनेरियो में हुआ था। तो 14 का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है, हाल ही में ओलंपिक में शामिल होने वाली प्रथम महिला नौकायन कौन बनी है? तो देखिए नेत्रा कुमनन बनी है। तो याद रखिएगा ओलंपिक में शामिल होने वाली प्रथम महिला नौकायन नेत्रा कुमनन बनी है। तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए प्रश्न दिया है, 2021 के टोक्यो ओलंपिक का आयोजन जापान में कब से कब तक किया गया था? तो देखिए तेईस जुलाई से लेकर 8 अगस्त तक टोक्यो ओलंपिक का आयोजन जापान में किया गया। तो 16 का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, लगातार दो बार ओलंपिक खेलों में मेडल जिताने वाली प्रथम महिला कौन बनी है? तो देखिए ऑप्शन नंबर बी सही होगा। लगातार दो बार ओलंपिक खेलों में मेडल जिताने वाली जो प्रथम महिला बनी है वह पीवी सिंधु बनी है। तो सत्रह का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, tokyo olympic 2021 में भारत को मुक्केबाजी में कांस्य पदक किसने जिताया? देखिए लवलीना बोरगोहेन ने जिताया। 18 का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। तो tokyo olympic 2021 में भारत को मुक्केबाजी में कांस्य पदक लवलीना बोरगोहेन ने जिताया, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित हैं? तो देखिए पीवी सिंधु का जो खेल है वह बैडमिंटन है, तो वह बैडमिंटन खेलती हैं। तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, tokyo olympic 2021 में भारोत्तोलन में किस भारतीय महिला ने भारत को सिल्वर मेडल जिताया? तो देखिए बीस का जो होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो tokyo olympic 2021 में भारोत्तोलन में मीराबाई चानू ने देखिए भारत को सिल्वर मेडल जिताया। तो बीस का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दिया है कि अब तक यानी 2021 तक जापान में कितनी बार ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ है? तो देखिए अब तक जापान में कुल चार बार ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ है। तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा।
अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? तो देखिए भारत जो है टोक्यो ओलंपिक 2021 में अड़तालीसवें स्थान पर रहा। तो 22 का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत में कुल कितने पदक जीते? तो देखिए टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत कुल सात पदक जीते। देखिए जिसमें एक गोल्ड है और देखिए दो जो है सिल्वर है, चार जो है ब्रॉन्ज मेडल है, तो याद रखिएगा। अगला हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत ने कुल कितने सिल्वर मेडल जीते? तो देखिए 24 का ऑप्शन नंबर जो होगा डी सही होगा। तो देखिए टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत ने कुल दो सिल्वर मेडल जीते, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। अगला हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर यह पच्चीस है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत ने कुल कितने ब्रॉन्ज मेडल जीते? तो देखिए भारत जो है कुल चार ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, तो 25 का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक खेलों का आयोजन कौन सी संस्था करती है? तो देखिए आईओसी करता है, तो 26 का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। अगला देखते हैं हम सब। देखिए अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में किस खेल को तेरह साल बाद वापसी मिली? तो देखिए बेसबॉल को मिली। 27 का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर देखिए 28 है, हाल ही में आईओसी ने किस प्रकार के डांस को ओलंपिक गेम्स का दर्जा दिया है? तो देखिए ब्रेक डांस को। 28 का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए है, कौन से देश ने टोक्यो ओलंपिक 2021 में सबसे अधिक पदक जीते हैं? तो देखिए अमेरिका जीता है टोक्यो ओलंपिक 2020 में सबसे अधिक पद। यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर जो होगा ए इसका सही होगा। अगला हम सब देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न दिया है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में अमेरिका ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो देखिए अमेरिका जो है कुल 113 पदक जीते हैं, तो 30 का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा।
अगला प्रश्न देखिए दिया है, वेट लिफ्टिंग में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो देखिए यहाँ पर इकतीस का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। तो टोक्यो ओलंपिक में वेट लिफ्टिंग में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी जो बन गई हैं मीराबाई चानू बन गई हैं। तो इकतीस का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए दिया है, भारत ने टोक्यो ओलंपिक 2021 में हॉकी में कौन सा पदक जीता? तो देखिए भारत जो है टोक्यो ओलंपिक 2021 में हॉकी में वह कांस्य पदक जीता। तो बत्तीस का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में दूसरे स्थान पर कौन सा देश रहा था? तो देखिए दूसरे स्थान पर जो है चाइना था। तो तैंतीस का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में तीसरे स्थान पर कौन सा देश रहा? देखिए तीसरे स्थान पर जापान रहा। तो याद रखिएगा पहले स्थान पर अमेरिका, दूसरे स्थान पर चीन, तीसरे स्थान पर जापान रहा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, 2021 के टोक्यो ओलंपिक में भारत की पुरुष हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? तो देखिए पुरुष हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह थे। तो 35 का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, 2021 के टोक्यो ओलंपिक में भारत की महिला हॉकी टीम की कप्तान कौन थी? तो देखिए महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल थी। तो 36 का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, 2021 के टोक्यो ओलंपिक में भारत देश के कुल कितने खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया है? तो देखिए सैंतीस का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। 2021 के टोक्यो ओलंपिक में भारत देश के कुल 119 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। तो सैंतीस का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, टोक्यो ओलंपिक 2021 में कुल कितने खेलों की प्रतिस्पर्धा की गई है? तो देखिए कुल जो है तैंतीस खेलों की प्रतिस्पर्धा की गई। तो अड़तीस का ऑप्शन नंबर देखिए सी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, ओलंपिक छल्ले कितने महाद्वीपों को दर्शाते हैं? तो देखिए ओलंपिक छल्ले कुल पांच महाद्वीपों को दर्शाते हैं। उनतालीस का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है कि ओलंपिक खेलों में पीला रंग किस महाद्वीप को दर्शाता है? तो देखिए ओलंपिक खेलों में पीला रंग एशिया महाद्वीप को दर्शाता है। चालीस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा।
अगला प्रश्न देखिए दिया है, ओलंपिक खेलों का शुभारंभ सर्वप्रथम कब हुआ था? तो देखिए ओलंपिक खेलों का शुभारंभ सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में हुआ था। अगला प्रश्न देखिए दिया है, भारतीय ओलंपिक संघ समिति के वर्तमान में अध्यक्ष का क्या नाम है? तो देखिए वर्तमान में तो जो अध्यक्ष हैं नरिंदर बत्रा हैं, तो बयालीस का ऑप्शन नंबर ए देखिए सही होगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, देखिए दिया है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी आईओसी का मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में है, तो तिरालीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है प्रश्न नंबर चौवालीस है, अगला ग्रीष्मकालीन तैंतीसवां ओलंपिक संस्करण कहाँ आयोजित होगा? तो देखिए यह फ्रांस की राजधानी पेरिस में होगा। चौवालीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, भारत ने सर्वप्रथम ओलंपिक खेलों में कब भाग लिया था? तो देखिए भारत ने सर्वप्रथम ओलंपिक खेलों में उन्नीस सौ चौंसठ में भाग लिया था, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, भारतीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए भारतीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न हम सब देखते हैं, प्रश्न नंबर सैंतालीस है, भारतीय ओलंपिक समिति की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए भारतीय ओलंपिक समिति की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए दिया है, किस नोबेल पुरस्कार विजेता को टोक्यो ओलंपिक लॉरेंस 2021 पुरस्कार दिया गया है? तो देखिए मोहम्मद यूनुस को दिया गया, तो अड़तालीस का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम सब, देखिए अगला प्रश्न दिया है, tokyo olympic 2021 में कुश्ती में अंपायरिंग करने वाले एकमात्र भारतीय कौन बने हैं? तो देखिए अशोक कुमार बने हैं, तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला हम सब देखते हैं, देखिए अगला प्रश्न है, भारत के ध्वजवाहक tokyo olympic 2021 में कौन बने हैं? तो देखिए यहाँ पर एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह दोनों बने हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ए और बी दोनों। तो दोस्तों आज का आखिरी प्रश्न था। आज हम सब इस वीडियो में टोक्यो ओलंपिक से कुल 50 महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़े हैं जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साथ यदि आप डेली जो है जीके, जीएस, विज्ञान यह सभी पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।